मैं अपनी एक एक हड्डी गिन सकता हूँ। वे मुझे देखते और घूरते रहते हैं। वे मेरे वस्त्र आपस में बांटते और मेरे कुर्ते पर चिट्ठी डालते हैं। प्रभु, मुझसे दूर न जा। तू मेरा बल है, शीघ्र ही मेरी सहायता कर। मेरी आत्मा को तलवार से बचा। मेरे प्राणों को कुत्तों के पंजों से, मुझे सिंह के जबड़े से छुड़ा। मेरे प्राणों को जंगली सांडों के सींगों से मैं अपने भाइयों के सामने तेरे नाम का बखान करूँगा। मैं सभाओं में तेरा स्तुतिगान करूँगा। प्रभु के श्रद्धालु भक्तों, उसकी स्तुति करो। याकूब के वंशजों, उसकी महिमा गाओ। इस्राएल के सब वंशजों, उस पर श्रद्धा रखो, क्योंकि उसने दीनहीन का तिरस्कार नहीं किया, उसे उसकी दुर्गति से घृणा नहीं हुई। उसने उससे अपना मुख नहीं छिपाया, उसने उसकी पुकार पर ध्यान दिया। मैं तुझसे प्रेरित होकर भरी सभा में तेरा गुणगान करूँगा। मैं प्रभु भक्तों के सामने अपनी मन्नतें पूरी करूँगा। जो दरिद्र हैं, वे खाकर तृप्त हो जाएँगे। जो प्रभु की खोज में लगे हैं, वे उसकी स्तुति करेंगे। उनका हृदय सदा सर्वदा जीवित रहे। समस्त पृथ्वी प्रभु का स्मरण करेगी और उसकी ओर अभिमुख हो जाएगी। सभी राष्ट्र उसे दंडवत करेंगे, क्योंकि प्रभु ही राजा है, वही राष्ट्रों का शासन करता है। पृथ्वी के सभी शासक उसी के सामने नतमस्तक होंगे। सभी मनुष्य उसी की आराधना करेंगे। मैं उसके लिए जीवित रहूँगा। मेरा वंश उसकी सेवा करता रहेगा। वो आने वाली पीढ़ी के लिए प्रभु के कार्यों का बखान करेगा और जिन लोगों का अब तक जन्म नहीं हुआ, उनके लिए प्रभु का नाम घोषित करेगा।